भारत में कई ऐसे मंदीर है जो पूरे विशो में मशूर है। इन मंदीरों में रोजाना लाकों की मातरा में श्रदालू पूजा अर्जना करने जाते हैं। हालांकि मंदीरों में केवल हिंदू दरम में आस्ता रखने वाले लोग ही जाते हैं। लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि हमारे प्रोसी देश पाकिस्तान में एक ऐसा मंदिर है जहां हिंदू ही नहीं मुस्लिम लोग भी पूजा करने जाते हैं आखिर ऐसी क्या वज़ा जिनके चलते उस मंदिर में मुस्लमान लोग भी माता टेकते हैं आईए जानते हैं इसके बारे में दोस्तों मिस्ट्री दुनिया में आपका स्वागत है और दोस्तों यदि आपने हमारा चैनल अवी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आईकल भी दबा दें यदि वीडियो पसंद आएं तो शेर करना ना भूलें दोस्तों पाकिस्तान के बिलुचिस्तान में इस्तित इस पवित्र मंदिर में हिंग लाज माता की पूझा की जाती है बात अगर हम इसके इतियार की करें तो यह कहा जाता है कि जब भगवान शीम माता सती की लाश सीदे जाकर सती माता का सिर कार दिया था सिर कटने के बाद सीदे आकर फिर्थवी पर गिरा एसी मानिता है कि फिर्थवी पर माता का सिर इसी जगा पर गिरा था बाद में इसे हिंग लाज माता के नाम के मंदिर के नाम से भी जाना जाता है यह पाकिस्तान के बिलुचिस्त से 120 किलोमेटर की दूरी पर हिंगुल नदी के तड़ पर स्तित है माता के 51 शक्ति पीटों में इस जगह का नाम भी आता है दोस्तो और जो दूसरा मंदीर में बताने जा रहा हूं वो है स्वामी नारायन मंदीर पाकिस्तान के कराची शहर के बंदर रोड पर स्तित है यह मंदीर करीब 32,306,000 स्क्वेर याड में बना हुआ है यह मंदीर लगबग 160 साल पुराना है जितनी आस्ता के साथ इस मंदीर में हिंदू माता टेकते हैं उतहीं आस्ता के साथ यहां मुसल्मान भी माता टेकते हैं यही नहीं जब देश का बटवारा हो रहा था तो उस दुरान इस हिंदू मंदीर का उप्योग रिफ्यूजी कैम्प के रूप में भी क्या गया इस मंदीर के परिसर में एक गुरु नानक गुरुद्वारा भी मौजूद है आज यहां धरम के नाम पर हिंदू और मुसल्मान के बीच दरार पैदा की जा रही है वहीं ये मंदीर गंगाय यमना तहजीब के तरहां प्रेम का संदेश देए वही करांची स्थित पंच मुकी हनुमान मंदीर से भी जुड़ी ऐसी ही आता है यहां की माननेता है कि यह मंदीर तकरीबन 2000 साल पुराना है इस मंदीर में स्थित एक हनुमान जी की मुर्ति हरुआन जी के मुर्ति को 13 युग से भी 17,000 साल पुराना माना जाता है इनका पुर्ण निर्मान साल 182 में कराया गया था भारत के लोगों की राम जी में गहरी आस्ता के कारण यहां अनेकों राम मंदीर है लेकिन पाकिस्तान में भी कुछ राम मंदीर स्थित है जिन में सबसे विशेश इसलाम कोर्ट का राम मंदीर है दोस्तों हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा कुमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और वीडियो शेयर करना लाइक करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें ठीके दोस्तों मिलते हैं ऐसे ही रोचक वीडियो के साथ